नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में अपन सीखने वाले हैं कैसे शेयर करते हैं मैप लोकेशन। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि हमें किसी नए शहर में किसी से मिलने जाना होता है और हमें उस शहर के बारे में ज़्यादा जानकारी भी नहीं होती है, तो सामने वाले को बार-बार कॉल करके पूछना पड़ता है कि कहाँ पहुँच गए, क्योंकि उनके मन में डर बना रहता है कि कहीं गलत लोकेशन में तो हम नहीं जा रहे हैं। तो दोस्तों अपने लिए मैप लोकेशन शेयर का खास कर यही यूज होता है। तो आज का वीडियो करते हैं शुरुआत। सबसे पहले अपन खोलेंगे गूगल मैप, प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे यहाँ पिक्चर दिख रहा है, करेंगे प्रोफाइल पे क्लिक। उसके बाद अपन सबसे नीचे आएंगे, यहाँ लिखा हुआ है लोकेशन शेयरिंग। तो सबसे नीचे आएंगे, यहाँ लिखा है लोकेशन शेयरिंग, तो अपन करेंगे इस पर क्लिक। तो यहाँ दिखा रहा है कि हम अपना लोकेशन ऑलरेडी किसको किसको शेयर कर रखे हैं। यहाँ आप देखेंगे दो कॉन्टैक्ट दिखा रहा है हमारा, एक आशीष, दूसरा रविशंकर। हम दो लोगों को ऑलरेडी अपना लोकेशन सेंड कर रखे हैं। तो मान लीजिए हमें किसी और को अपना लोकेशन सेंड करना है, तो क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हमें यहाँ जानना ज़रूरी होगा कि जब हम अपना लोकेशन किसी को शेयर करने जा रहे हैं तो सबसे पहले हमारे मोबाइल का लोकेशन खुला होना चाहिए, और अगर अपने मोबाइल का लोकेशन नहीं खुला है तो नहीं सेंड कर पाएंगे। तो सबसे पहले अपना लोकेशन खोल लेंगे। हमारा लोकेशन यहाँ दिया है, यहाँ खुला हुआ है ऑलरेडी, और आप भी अपना खोल लीजिए। तो फिर अपन क्या करेंगे, करेंगे न्यू शेयर। यहाँ दिया है न्यू शेयर, अपन करेंगे न्यू शेयर। सबसे पहले अपने को यहाँ टाइम पीरियड सेलेक्ट करना है। ऊपर लिखा हुआ है फॉर वन आवर, मतलब अगर इस कंडीशन में अपन सेंड करेंगे लोकेशन तो केवल एक घंटे तक रहेगा, उसके बाद ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। तो यहाँ से अपना टाइम पीरियड बढ़ा लेते हैं, करेंगे क्लिक, कर देंगे until you turn off this. का मतलब यहाँ दिया है कि एक बार जब हम भेज दिए किसी को अपना लोकेशन, और उसके बाद जब तक हम यहाँ से बंद नहीं करेंगे तब तक वहाँ हमारा लोकेशन देखता रहेगा, ये दिया है। और जो ऊपर वाला है फॉर वन आवर, अगर इसको बढ़ाना है दो चार छः घंटे के लिए तो प्लस पे करते जाएंगे, बढ़ता जाएगा। Two hour, three hour, four hours, ऐसे बढ़ता जाएगा। तो अपन को क्या करना होगा, नीचे वाले पे करना होगा क्लिक। तो अपन को क्या करना होगा, नीचे वाले पे करना होगा click, until you turn off this, कर लिए क्लिक। उसके बाद ये जो नीचे नंबर दिखा रहा है, यह नंबर वो दिखा रहा है जो हम ज़्यादा यूज करते हैं। तो अपन क्या करेंगे, इसे आगे करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, यहाँ है मोर, करेंगे मोर पे क्लिक।
उसके बाद हमारा कॉन्टैक्ट आ गया। तो मान लीजिए हमें अपना location सत्यम को भेजना है, तो हम नाम सर्च कर लेंगे, कर लिए और करेंगे सत्यम यादव को सेलेक्ट कर लिए, सेलेक्ट कर दिए क्लिक। यहाँ दिया है शेयर वाया लिंक, मतलब केवल लिंक जाएगा। जब सामने वाला बंदा हमारा लिंक टच करेगा तो सीधा location पे ले जाएगा। तो यहाँ टिक करके करेंगे ओके। और किसी को सेंड करना है तो अपन नंबर और भी सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो अपन कर देंगे सेंड। लोडिंग, तो हमारा लिंक आ गया। इस लिंक को हम सेंड कर देंगे तो सत्यम हमारा लिंक देख सकते हैं। तो मान लीजिए हम कर देंगे सेंड, कर दिए सेंड। अब सत्यम मैसेज खोलेंगे, उसके बाद लिंक पे क्लिक करेंगे तो हमारा location देख लेंगे कि इस समय हम कहाँ हैं। एक घंटे बाद जहाँ जाएंगे वो देख सकते हैं कि एक घंटे बाद हम कहाँ चले गए, दो घंटे बाद हम कहाँ चले गए। तो दोस्तों ऐसे होता है। और एक दूसरा तरीका है व्हाट्सएप के ज़रिए भेजना। ये तो पर्सनल मैसेज से हो गया। दूसरा भी देख लेते हैं कि व्हाट्सएप से कैसे भेजते हैं। इसको करते हैं थोड़ा सा कैंसिल, अपन कर दिए कैंसिल। इसको करेंगे न्यू शेयर, अपन कर दिए कैंसिल। इसको करेंगे न्यू शेयर, करेंगे न्यू शेयर। तो अभी जो अपन इधर कर रहे थे, यहाँ पर आया था मोर, तो यहाँ से कांटेक्ट के द्वारा भेज रहे थे। तो उस बार अपन ये जो नीचे वाला है ऊपर नहीं किए थे, इस बार अपन ऊपर कर लिए हैं तो यहाँ दिखा दिया। व्हाट्सएप से भेजेंगे या टेलीग्राम से या कैसे भेजेंगे, मतलब यहाँ दिखा रहा है। तो अपन भेजेंगे मान लीजिए व्हाट्सएप के द्वारा। व्हाट्सएप खोल लिए, उसके बाद सेम प्रोसेस, जो भी जो भी नंबर सिलेक्ट करेंगे उसके बाद अपन कर देंगे सेंड। तो दोस्तों हम अपना location ऐसे शेयर करते हैं, आप भी अपना location शेयर करिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में अपन सीखने के लिए कुछ और लाएंगे। तो बाय बाय।